करोना संकर्मित मरीजों के बहतर स्वास्ते लाब के लिए हिमाचल सरकार द्वारा आरम किये गए आयूश घरदवार अभ्यान के तहट लोगों को स्वास्ते लाब योग के माध्यम से स्वास्ते की रक्षा के कदम उठाए जा रही हैं आयूश घरदवार अभ्यान के तहट आयरवेदिक विभाग के तहट असी ग्रूप तयार करके जिला हमीरपुर में कोविड मरीजों के अलावा होम आइसोलेशन के लिए भी लाब पहुंचाया जा रहा है जिला आयूश अधिकारी डॉक्टर सरीता राना के अनुसार जिला हमीरपुर में अभ्यान की शुरुआत में जिला में 75 वर्च्वल समुहों के माध्यम से 662 करोना संकर्मित मरीजों को जोड़ा जा चुका है और अभी आगे भी ये अभ्यान जोरोशोरों से जारी दहेग स्वास्थ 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 रक्षन आतुरस्य विकार प्रशमनम्चा क्योंकि आरवेड का भी यही उदेश्य है कि स्वास्थ व्यक्ति के स्वास्थे की रक्षा करना और जो आतुख है यानि जो रोगी है उसके रोग को दूर करना तो इसी के मद्दे नजर ये फेस नमबर वन है preventive, नमबर टू है therapeutic, नमबर थ्री vulnerable और नमबर फॉर protective, तो जैसे preventive में जो है वो हमारे जो co-morbid हैं या other all public या फिर co-morbid जो लोग हैं उस group में उनको रखा गया है, therapeutic में जो mild and moderate patients हैं जो DCCC में हैं या DCHC में हैं उनको रखा गया है और vulnerable में जो व्रिद्ध हैं बच्चे 6 साल से उपर के बच्चे हैं, गर्मिनी हैं या फिर lactating mothers हैं उनको उसमें रखा गया है, और जो last है group protective उसमें जो corona से ठीक हुए मरीज हैं पोस्ट जो covid patients हैं उनको रखा गया है इस तरह के groups बनाए गये हैं और जैसे पिछली बार हमारा 3000 से उपर जो थे हमारे अभ्यान से जूड़े थे लोग और अभी भी कल का है कल के data में मैं बताती हूं कि 74 हमारे groups बन गये हैं और उसमें 489 जो हैं जूड़े और दीरे दीरे और जूड़े हैं और आपके माध्यम से मैं यह बताना चाहूंगी लोगों को यह मैं आग्रह करना चाहूंगी कि ज्यादा से ज्यादा लोग जूड़ें और इस मुहीम का फाइदा उठाएं इस जून को इंटरनेशनल इन फेस जैसे लॉंच किया गया है तो उसमें हमारे डे टूड़े एक्टिविटीज में जो हमारे योग के एक्सपर्ट्स हैं वो हर दीन अलग लग तरह के विशे के उपर अपना लेक्शर देते हैं और वो जो आसन और क्रियां करके उनको बताते हैं लोगों को और अप्चों के लिए व्यसकों के लिए एक दिन गर्मिणी के लिए एक दिन वरिधों के लिए या डिजीज वाइस जैसे एक दिन डाबिटिक्स के लिए एक दिन इसी तरह से डिजीज वाई जो है हर रोज हम लोग हमारे जैस्पर्ट्स हैं वो जो इस जो ग्रूप्स में ज सबसे उमीद करती हूं कि सब लोग इसमें बढ़ चड़के हिसा रही है और जैसे हमारा फेज इतना सक्सेस्फिल हुआ है तो दूसरा फेज इससे भी ज्यादा है सक्सेस्फिल रहेगा और सब लोग इसका लाग उखाएंगे और मैं आपके माध्यम से